दोस्तों, Defense सेक्टर मार्केट के फोकस में है। पिछले तकरीबन एक दो महीनों के अंदर कई सारे Defense के शेयर 50 से 100% भी बढ़ चुके हैं। Mazagon Dock का शेयर पिछले दो साल में 6-7 गुना हो चुका है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में एक माइक्रो कैप कंपनी हम आपके लिए लेके आए हैं जो खास करके नेवी और सबमरीन सेगमेंट में इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट का बिजनेस करती है। इसके अलावा कंपनी कमर्शियल लेवल पे भी बिजनेस करती है, Industrial Automation में भी कंपनी का बिजनेस है। और जो एक दूसरी बड़ी थीम है इलेक्ट्रिकल व्हीकल, तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल के चार्जिंग सॉल्यूशन में भी ये कंपनी अपना बिजनेस डेवलप कर रही है। तो आज हम इस कंपनी के बिजनेस को समझने की कोशिश करेंगे, कंपनी के अलग-अलग बिजनेस सेगमेंट के बारे में, कंपनी के क्लाइंट के बारे में चर्चा करेंगे और आने वाले समय के अंदर कंपनी के लिए Defense सेगमेंट से और बाकी सारे सेगमेंट से कहां-कहां ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी बन सकती है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो अनुरोध रहेगा वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, हमारा चैनल पसंद आए तो वीडियो को और आपके इस investment_mantra चैनल को अपने दोस्तों के साथ और दूसरे इन्वेस्टर के साथ शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों, हमारी कंपनी के बारे में चर्चा करें उससे पहले आपके स्क्रीन पे एक Disclaimer आ रहा है, वीडियो को पॉज करके Disclaimer जरूर पढ़ लीजिए। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए हम आपके लिए तैयार कर रहे हैं। किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले आपको अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह जरूर लेनी है। दोस्तों, आगे बढ़े उससे पहले आपको हम बताना चाहेंगे कि अगर आप शेयर मार्केट में कैसे बड़ी वेल्थ क्रिएट करनी है वो सीखना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं हमारा कोर्स, कॉम्बो कोर्स है जिसके अंदर आपको दो अलग-अलग कोर्स मिलते हैं। फंडामेंटल कोर्स भी इसमें हमने आपको प्रोवाइड किया है और कैसे कंपनियां फिल्टर करनी है वो भी कोर्स इसमें आपको कॉम्बो पैक में मिलता है। सिर्फ 499 में आप ये दोनों के दोनों कोर्स अवेल कर सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां पे जाके मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और वहां पे लॉगिन करके स्टोर में जाके आप ये कॉम्बो पैक अवेल कर सकते हैं। तो इस वीडियो के खत्म होते ही हमारा मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड जरूर कीजिएगा और इस कोर्स को भी आप जरूर चेक कीजिए। दोस्तों, चर्चा करते हैं आज की हमारी कंपनी के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले शेयर के बारे में बेसिक जानकारी प्राप्त करते हैं। तकरीबन 750 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है, 60 रुपीज शेयर का भाव है, 38 का पी है और 74% प्रमोटर के पास हिस्सेदारी है। दोस्तों, कंपनी में अभी टेक्निकल breakout नहीं आया है, बट हम प्रीएम्प्ट कर रहे हैं कि यहां से ये कंपनी जो इसका प्रीवियस हाई था वो मे बी आने वाले 2-3 महीनों में क्रॉस कर देगी। प्रीवियसली कंपनी ने तकरीबन 80 रुपए का हाई लगाया था, वहां से वन वे गिरा और अब फिर से रिकवरी दिखा के ये कंपनी उस तरफ बढ़ रही है। तो अब तक टेक्निकल breakout नहीं आया है, बट यहाँ से टेक्निकल breakout आने का बहुत ही ज़्यादा अगर आप देखें चांसेस है, तो ये टेक्निकल breakout आने वाले 2-3 महीनों में आ सकता है।
इसलिए ये कंपनी हम प्रीएम्प्ट करके आपके लिए लेके आए हैं। और जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो जानते हैं इस कंपनी को हमने पहले भी रिकमेंड किया था, वहाँ से परफॉर्म भी नहीं किया शेयर ने। हमने सत्तर रुपये के भाव पे शेयर को रिकमेंड किया था, वहाँ से गिर के आज आग देखें तो फिर से साठ रुपये के आसपास कंपनी आ रही है। तो दोस्तों आज के वीडियो में जिस कंपनी के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं इस कंपनी का नाम है मरीन इलेक्ट्रिकल लिमिटेड। ये कंपनी अलग अलग प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाने के सेगमेंट में काम करती है। कंपनी अलग अलग प्रकार के industrial electrical and electronics segment में काम करती है। इंटीग्रेटेड सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है, जिसमें अलग अलग प्रकार के अगर आप देखें तो मरीन सेगमेंट में काम करने वाले जो बिजनेस है उनको कंपनी सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है। इसके अलावा Industrial Automation में कंपनी अपने सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है। और जैसे हमने चर्चा की, ये कंपनी अब इलेक्ट्रिकल व्हीकल में भी अपना charging station का बिजनेस डेवलप कर रही है। छः प्लांट है कंपनी के भारत भर में, गोवा, मुंबई, चेन्नई में कंपनी के प्लांट है। इसके अलावा कंपनी का एक प्लांट यूएई में भी है और एक प्लांट कंपनी का इटाली में भी है। तो एक डाइवर्सिफाई कंपनी का अगर आप देखें तो मैन्युफैक्चरिंग बेस है। दोस्तों ये कंपनी इंटीग्रेटेड सॉल्यूशन ऑफर करती है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। Company integrated full solution offer करती है इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक सेगमेंट के अंदर, लो टू मीडियम वोल्टेज। इसके अगर आप देखें तो अलग प्रकार के Industrial Automation, इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी में कंपनी अपना सॉल्यूशन ऑफर करती है, जिसमें कंपनी मरीन सेगमेंट में अगर आप देखें अलग प्रकार के नेवल वेसल जो होते हैं, आपके Defense के वेसल होते हैं, उसके अंदर जितने भी ये इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट लगते हैं, लाइटिंग से लेके कंट्रोल पैनल, वो सारे के सारे सॉल्यूशन ये कंपनी प्रोवाइड करती है। ऑफशोर प्लेटफॉर्म होते हैं जो आपके बड़े बड़े ये शिपयार्ड होते हैं, उसके अंदर भी आपको ये पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट लगते हैं, वो भी कंपनी प्रोवाइड करती है। पैसेंजर कार्गो में भी कंपनी सिमिलर सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है। सबमरीन के लिए भी कंपनी ये प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है। इसके अलावा ये इनका मरीन वर्टिकल हो गया। उसके अलावा कंपनी अलग प्रकार के बिल्डिंग सेगमेंट में भी सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है, जिसमें डेटा सेंटर में जो आपके इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट लगते हैं वो ये कंपनी प्रोवाइड करती है। एयरपोर्ट और अगर आप देखें अलग प्रकार के पावर प्लांट होते हैं, pharma, oil and gas segment की कंपनियां, केमिकल सेगमेंट की कंपनियां, यहाँ पे भी कंपनी अपने ये इलेक्ट्रॉनिक सॉल्यूशन ऑफर करती है। तो ये इनका बेसिक बिजनेस है, अलग अलग प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल सॉल्यूशन ऑफर करने का, एक इंटीग्रेटेड सॉल्यूशन ऑफर करने का। और ये कंपनी कई सारे जो ग्लोबल प्लेयर हैं, मैन्युफैक्चरर है, ओईएम है, जैसे कि स्नाइडर इलेक्ट्रॉनिक, जी, उनके साथ जुड़ी हुई है। और उनके अगर आप देखें सारे के सारे प्रोडक्ट को कंपनी टेलर मेड सॉल्यूशन बना के अपने क्लाइंट को ऑफर करती है। स्नाइडर इलेक्ट्रिक का ये मेजर सप्लायर है भारत में। इसके अगर आप देखें कंपनी दूसरे भी अलग अलग सेगमेंट में काम कर, डेटा सेंटर में भी कंपनी मेजर अपना अगर आप देखें तो मार्केट शेयर रखती है। डेटा सेंटर में जो इलेक्ट्रॉनिक लो वोल्टेज सॉल्यूशन होते हैं वहीं पे कंपनी ये मार्केट लीडरशिप रखती है। दोस्तों खास करके इनका ये जो मरीन वर्टिकल है उससे कंपनी का मेजर रेवेन्यू करंटली भी आ रहा है। एफ वाई ट्वेंटी टू में कंपनी का तकरीबन 78% रेवेन्यू आया है इनके मरीन बिजनेस डिवीजन में। और उसमें भी अगर आप देखें, हम जानते हैं करंटली Defense में भी अगर आप देखें नेवी में बड़ा स्पेंडिंग हो रहा है। Mazagon Dock, Cochin Shipyard, Garden Reach Shipbuilder, इनके पास पाँच पाँच दस दस साल की ऑर्डर बुक अवेलेबल है। कई साल में अगर आप देखें, कई सारे अगर आप देखें सबमरीन डेवलप होने वाले हैं, इसके अलावा डिस्ट्रॉयर डेवलप होने वाले हैं और कई सारे दूसरे अगर आप देखें नेवी वेसल भी डेवलप होने वाले हैं। तो उसमें कई सारे ऑर्डर फ्लो होंगे और वो मरीन को भी मिल सकते हैं। दोस्तों ये कंपनी कई प्रकार के ये जो शिपिंग में अलग अलग प्रकार के प्रोडक्ट लगते हैं वो सॉल्यूशन ऑफर करती है, जिसके आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं। अलग अलग प्रकार के specialise rectifier and converter company naval के लिए प्रोवाइड करती है। इसके अगर आप देखें shock guarded motor company provide करती है, shock guarded light fitting solution provide करती है, integrated communication system, integrated LAN system, आपका जो नेवल होता है वो अगर आप देखें इंटरनेट से भी कनेक्ट होता है तो वहाँ पे इंटीग्रेटेड नेवल सिस्टम और लैन सिस्टम भी प्रोवाइड करना पड़ता है। Integrated bridge control system, naval communication system, dynamic position system, integrated platform management system जैसे अलग प्रकार के जो आपके नेवी में, वेसल में या सबमरीन में ये पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट लगते हैं वो ये कंपनी प्रोवाइड करती है, जिसमें कई सारे जो ग्लोबल प्लेयर हैं इस सेगमेंट में अलग अलग एरिया में काम करने वाले, उनके साथ कंपनी अपना ग्लोबल टाइप रखती है और उनके सॉल्यूशन को कंपनी भारत में अपने प्लेटफॉर्म के माध्यम से ऑफर करती है। और अगर आप देखें इसमें कंपनी कई सारे क्लाइंट को ये सॉल्यूशन ऑफर करती है। जैसे कि आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे इनके कुछ प्रोडक्ट, तो मोटर और lighting segment, platform management segment, इसके अगर आप देखें तो अलग अलग प्रकार के स्विचिंग सॉल्यूशन कंपनी ये अलग अलग प्रकार के मरीन सेगमेंट के क्लाइंट को ऑफर करती है। तो एक डाइवर्सिफाई अगर आप देखें इनके पास प्रोडक्ट अवेलेबल है मरीन सेगमेंट के अंदर। और इसमें कंपनी कमर्शियल लेवल पे भी सॉल्यूशन ऑफर करती है, जो आपके कार्गो शिप होते हैं उसमें भी सिमिलर प्रोडक्ट रखते हैं और आपके नेवल में भी सिमिलर प्रोडक्ट रखते हैं। तो दोनों के दोनों सेगमेंट को कंपनी ये सॉल्यूशन ऑफर करती है और यहाँ पे आने वाले समय के अंदर बड़ी अपॉर्चुनिटी कंपनी के लिए बनी रहेगी। दोस्तों इस सेगमेंट के कुछ बड़े बड़े जो प्लेयर हैं आपके मरीन सेगमेंट में वो इस कंपनी के क्लाइंट है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं S C I shipping corporation of India, इसके अलावा Mazagon Dock, Cochin Shipyard, Colombo dockyard, इसके अलावा अगर आप देखें तो Garden Reach Shipbuilder, B H E L, L N T, G Power, Abu Dhabi shipping ship building corporation जैसे अलग अलग बड़े बड़े क्लाइंट कंपनी इस सेगमेंट के अंदर रखती है। तो एक बड़ा क्लाइंट बेस रखने वाली कंपनी है मरीन सेगमेंट के अंदर। इसके अलावा कंपनी का दूसरा बिजनेस डिवीजन है वो है कंपनी का इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट सेगमेंट। और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट सेगमेंट में कंपनी इंटीग्रेटेड अगर आप देखें अलग प्रकार का सॉल्यूशन ऑफर करती है अपने क्लाइंट को, जो अलग अलग प्रकार के बड़े बड़े जो इंडस्ट्री होते हैं, पावर प्लांट होते हैं या फिर कोई बड़ी बिल्डिंग हो गई हाई राइज बिल्डिंग हो गई, उसमें भी ये इंटीग्रेटेड इलेक्ट्रिकल सेगमेंट लगते हैं जो कंपनी अपने क्लाइंट को ऑफर करती है। और इसमें भी अगर आप देखें कंपनी कई सारे बड़े बड़े क्लाइंट के साथ काम करती है, कई बड़े बड़े जो कॉर्पोरेट हैं वो इनके क्लाइंट हैं। आप अपने स्क्रीन पे इनके इंडस्ट्रियल सेगमेंट के क्लाइंट के डेटा देख रहे हैं। Tata communication, IBM, Lodha, Boeing, MRF, Cipla, Tata motor, PNG, Midhani, Hindustan petroleum, Asian paint जैसे बड़े प्रोमिनेंट क्लाइंट बेस रखने वाली कंपनी है और आगे भी यहाँ से भी कंपनी के लिए अपॉर्चुनिटी बनी रहेगी। तो दोस्तों ये कंपनी के दो मेजर बिजनेस डिवीजन हो गए, मरीन और industrial automation and electronic solution. दोस्तों इसके अलावा कंपनी अब अपनी capacity electrical vehicle charging solution में भी डेवलप कर रही है। इस कंपनी ने एक कंपनी है ईवीगो, उसको अक्वायर किया था, जैसे कि अपने स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। और ये कंपनी इसके माध्यम से इलेक्ट्रिकल व्हीकल के चार्जिंग सॉल्यूशन में अपना बिजनेस एंटर करे। ईवीगो में कंपनी पहले 75% स्टेक रखती थी, बट अब कंपनी का स्टेक बढ़ के कंपनी ने रिसेंटली ही 98% कर दिया है। तो अब ईवीगो इस कंपनी की होली ओन सब्सिडी बन चुकी है। और यहाँ पे कंपनी जो अलग अलग प्रकार के आपके इलेक्ट्रिकल व्हीकल के चार्जर होते हैं वो कंपनी प्रोवाइड करती है, फास्ट चार्जर से लेके अगर आपके वॉल माउंटेड चार्जर और दूसरे भी कई प्रकार के कमर्शियल चार्जर यहाँ पे कंपनी करंट डेवलप करे। छोटा वर्टिकल है बट इसमें भी पोटेंशियल है फ्यूचर में बड़ा वर्टिकल बनने का। ये लंबी स्टोरी है बट उसमें टाइम लगेगा। इसके अलावा दोस्तों ये कंपनी दूसरे भी कई सारे वर्टिकल में अपॉर्चुनिटी तलाश है, बाकी भी कई सारे ऐसे सेगमेंट में जहां पे सिमिलर सॉल्यूशन का रिक्वायरमेंट होता है, इंटीग्रेटेड सप्लाई का रिक्वायरमेंट होता है। जैसे कि कंपनी अब मेट्रो रेल सेगमेंट में और रेलवे सेगमेंट में भी अपना सिमिलर सॉल्यूशन ऑफर करने की तलाश में, और मेट्रो रेल से इनको कुछ ऑर्डर भी मिले हुए हैं और आगे भी यहाँ पे कंपनी को अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। इसके अलावा कंपनी पोर्ट सेगमेंट में और जैसे हमने चर्चा की इलेक्ट्रिकल व्हीकल सेगमेंट में भी अपॉर्चुनिटी तलाश रही है, तो यहाँ पे आगे भी कंपनी के लिए फ्यूचर में बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। दोस्तों आप अपने स्क्रीन पे इस कंपनी के एफ वाई ट्वेंटी टू के टॉप टेन क्लाइंट का डेटा देख रहे हैं। ब्रिगेड डेटा सेंटर जो एक सबसे बड़ा प्लेयर है डेटा सेंटर सॉल्यूशन प्रोवाइड करने में, वो इनका एक मेजर क्लाइंट है। डेटा सेंटर में जो भी ये इलेक्ट्रिकल लो वोल्टेज सॉल्यूशन लगते हैं और अगर आप देखें इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस लगते हैं वहाँ पे, वो ये कंपनी ब्रिगेड डेटा सेंटर और बाकी भी कई सारे डेटा सेंटर कंपनियों को प्रोवाइड करती है। तो ये इनका मेजर क्लाइंट है। 28% वहाँ से कंपनी का रेवेन्यू आया हुआ है। Garden Reach Shipbuilder से तकरीबन 24% और Mazagon Dock से तकरीबन 11%। तो यहाँ से शिपिंग इंडस्ट्री कंपनियों के लिए बड़ा ऑर्डर आ रहा है, तो इसमें कंपनी का और भी अगर आप देखें अपॉर्चुनिटी बढ़ सकती है। दोस्तों Defense में कंपनी के लिए यहाँ से बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। यहाँ से आप जैसे कि देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे, भारत में मेक इन India Defense में बहुत ही बड़ा फोकस है।
तकरीबन 2019 में नेवी के लिए अगर आप देखें इंडियन नेवी इंडिजिनाइजेशन प्लान रखा गया था और वहाँ पे आने वाले समय के अंदर तकरीबन 128 नए शिप बिल्ड करने का प्लान रखा गया है। तकरीबन 34 नए वेसल बिल्ड होने वाले हैं भारत के अंदर, 6 सबमरीन बिल्ड होने वाली है और उसमें अगर आप देखें और भी कई सारे, एक डिस्ट्रॉयर भी बिल्ड होने वाला है, 60 फाइटर अगर आप देखें 17 क्लास अगर आप देखें अलग अलग प्रकार के शिप अगर आप देखें डॉक बिल्डिंग होने वाले, तो एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है नेवी सेगमेंट में, बहुत बड़ा कैपेक्स यहाँ पे होने वाला है। और आप ये भी देख रहे हैं, चेक कर लीजिए Mazagon Dock या फिर Cochin Shipyard, Garden Reach Shipyard, इनकी तीन तीन पाँच पाँच साल दस साल की भी ऑर्डर बुक ऑलरेडी इनके पास है। तो ये जो बड़ी बड़ी शिपिंग कंपनियां हैं करंटली बड़े बड़े ऑर्डर पे काम कर रही है और उसमें फिर मरीन इलेक्ट्रिकल के लिए भी बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तकरीबन अगर आप देखें इस सेगमेंट से कंपनी के पास 800 करोड़ का रेवेन्यू पोटेंशियल आ सकता है और ये डेटा तो तकरीबन एक साल पुराना है। रिसेंट बजट में भी और नया एलोकेशन दिया गया है, तो और भी कंपनी के लिए अपॉर्चुनिटी बनती रहेगी। और दोस्तों ये कंपनी टीयर 1 अप्रूव वेंडर है आपके मरीन Defense सेगमेंट के लिए और ये एक हाई एंट्री बैरियर वाला बिजनेस है जहां पे कोई नई कंपनी आके ऑफरिंग शुरू कर दे वो मुश्किल होता है। तो ये कंपनी टीयर 1 सप्लायर है और अप्रूव वेंडर है कई सारे अगर आप देखें नेवी और अगर आप देखें इंडियन और ग्लोबल शिपिंग कंपनियों के लिए, तो वो भी कंपनी के लिए एक बड़ा एडवांटेज बन जाता है। ये आपका मरीन सेगमेंट हो गया आपके Defense रिलेटेड। इसके अलावा दोस्तों कमर्शियल लेवल पे भी सागरमाला जो भारत सरकार का बड़ा प्रोजेक्ट है कि कई सारे जो भारत के अलग-अलग स्टेट हैं जो रिवर से जुड़े हुए हैं तो उसको सागरमाला से उसमें ट्रांसपोर्टेशन किया जाए, तो अगर ये भी बड़ा प्रोजेक्ट होता है तो वहाँ पे कमर्शियल शिपिंग में भी बड़ा अपॉर्चुनिटी कंपनी के लिए बन सकता है, तो वो भी कंपनी के लिए आगे जाके अपॉर्चुनिटी बन सकती है। तो Defense और मरीन सेगमेंट में कंपनी के लिए आगे बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। इसके अलावा दोस्तों कंपनी को रिसेंटली जो इनका इलेक्ट्रिकल चार्जिंग सॉल्यूशन है तो उसके लिए कंपनी को पुणे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन से भी एक बड़ा ऑर्डर मिला हुआ है। तकरीबन कंपनी 90 charging station पुणे में लगाने वाली है। ये दोनों के दोनों अगर आप देखिए कंपनी ने ये अग्रीमेंट किया है पुणे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के साथ, जहां पे कंपनी ऑपरेशन मेंटेनेंस सर्विस भी प्रोवाइड करेगी और 8 साल का ये कॉन्ट्रैक्ट है और 50-50% रेवेन्यू शेयर यहाँ पे किया जाएगा। तो ये भी कंपनी को रिसेंटली ऑर्डर मिला है इनके ईवी सेगमेंट से, तो वो भी कंपनी के लिए आगे अपॉर्चुनिटी बन सकती है। और भी कई सारे अगर आप देखें फ्यूचर में कंपनी के लिए अपॉर्चुनिटी बन सकती है। जैसे हमने पहले भी बताया था, ये कंपनी हमने पहले भी रिकमेंड की थी, वहाँ से शेयर नहीं चला, नीचे गया और अब वापस ऊपर आ रहा है। तो हम प्रीएम्प्ट कर रहे हैं, ये कंपनी यहाँ से टेक्निकली बड़ा breakout दिखा सकती है। 60 का भाव है, इस भाव पे में भी आप निवेश कर सकते हैं। मैं भी आपको यहाँ से थोड़ा बहुत नीचे मिले तो वहाँ पे भी निवेश कीजिए। यहाँ से पहला टारगेट आप इसमें 75 का, दूसरा टारगेट आप इसमें 95 का और तीसरा टारगेट आप इसमें 105 का लेके चल सकते हैं। तो दोस्तों आज की हमारी कंपनी Marine Electrical, जिसको आप यहाँ से 1 से 2 साल के लिए कंसिडर कर सकते हैं।
दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा उसके बारे में अपने फीडबैक हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को और आपके इस चैनल को शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय महाकाल।